हेलो फ्रेंट्स वेलकम चैनल मैथमेटिकल इस्टेशन ये क्लास 7 का चैप्टर नंबर वर्न है इन टीचर एक्सुसाइज वन पॉइंट वर्न कोई नंबर वाल फूलोइंग नंबर लाइन शोद टैंप्रेचर इन डिगरी सेल्सियस एद डिफरेंट प्लेसिस ओन पर्टिक और राइट टैंप्रेचर ऑफ दि प्लेसिस बांड इन हम इस लन गोग पर्णा है उसके बाद जो जोगाई प्लेसिस हैं उसा प्लेस का कमें टैंप्लेचर लिखना है क्या स्थें किस जगह पैं कितना टैंप्रेचर है फर्स्ट है लगूल इस्प्लिती लगूल इस्प्लिती में कितना ट्रंप्रेचर है यह जाएगा मानस 5, मानस 6, मानस 7, मानस 8 यह मानस 8 डिग्री सेल्सियस देन श्रीनगर में 0 के बाद गयाएगा मानस 4 यह जाएगा मानस 2 डिग्री सेल्सियस थर्ड है शिम्ला, शिम्ला कापर है 5 पे यह हो जाएगा 5 degree Celsius उटी, यह 10 है इसके बाद 11, 12, 13, 14 यहाँ जाएगा 14 degree Celsius यहाँ जाएगा 14 degree Celsius यह जाएगा 20, 21, and 22 यह हो जाएगा 22 degree Celsius इसमें उन्हें जितने प्लेशें दीवें पांचों का हमने इस टेवल पे से देखा है कि यह कहा कहा रहें किस किस नमबर पर एंड उतनी डिगरीज का टैंपरेचर है दी पाचे वोट इस तेंपरेचर दिफरेंस बीटें डे होटेस एंड यह कोल्डेस्ट प्लेश सबसे ज़्यादा गाराव जो जो थांड जो ऑन दोनों के बीच जो जो बी टैंपरेचर है उन दोनों के टैंपरेचर का डिफरेंस कितना होगा सो होटेस्ट प्लेस कितना है कौन सा है बैंगलोरी कितने पे 22 डिगरी सेलसियस एंड कोल्डेस जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव होता है वो है लवल इस पीती माइनस एट डिगरी अब हमें इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताना है डिफरेंस क्या होगा 22 डिगरी में से हम माइनस एट डिगरी को माइनस कर देंगे यह हो जाएगा 22 डिगरी माइनस माइनस हो जाएगे प्लस एट डिगरी 8 degree celsius तो यह हो जाएगा 30 degree celsius इन दोनों के बीच का कितना difference आएगा 30 degree celsius थोड़ पाट है वोट इस तेमपरेचर डिफरेंस बीच्वीन लहूल इस्पिती और श्री नगर लगुल इस्पिती और श्री नगर के टेंपरेचर का डिफरेंस क्या होगा इसमें हमें वो बताना है तो श्री नगर का टेंपरेचर कितना है माइनस टू डिगरी लगुल इस्पिती का टेंपरेचर कितना है माइनस एट डिगरी हमें इन दुनों का difference बताना है तो simple हम दोनों को minus कर देंगे minus करेंगे minus 2 degree Celsius में से हम 8 degree Celsius को minus 8 degree Celsius को minus करेंगे यह हो जाएगा minus 2 degree Celsius और यह दोनों minus minus plus बन जाएगी हो जाएगा 8 degree Celsius अब हम इन दोनों को यह plus ही minus है तो क्या होगा plus minus minus होगा यहां पर आजाएगा 6 degree Celsius 8 में से हमने 2 minus कर रहा है तो यहां पर 60 degree Celsius बड़ी संग्या बड़ी डिजिट जो हैसमें वो plus किया तो यह answer हमारा प्लस में आएगा तो इन दोनों प्लेसे का जो डिफरेंस है तेंपरेचर में वो कितना आएगा 6 degree Celsius next है डी पाज can we say temperature of Shrinagar and Shimla take it together is less than temperature of Shimla is it also less than the temperature of Shrinagar so इस कुशिट में हमें क्या देखना है कि जब हम Shrinagar और Shimla के तेंपरेचर को एक साथ लेते हैं क्या वो Shimla के तेंपरेचर से कम होगा पहले हम इतना देखते हैं तो हम क्या करेंगे दोनों को साथ में लेना है Shimla का टेंपरेचर 5 degree and Shrinagar का टेंपरेचर है माइनस 2 degree दोनों को साथ में लेने का मतलब दोनों को प्लस करेंगे 5 – 2 करेंगे इसमें से यह हो जाएगा 5 – 2 is equal to 3 degree celsius जब हम दोनों को साथ में लेते हैं तो यह कितना आता है? 3 degrees Celsius आता है और श्रिम्ला का temperature हमारा कितना है? 5 degrees Celsius तो हम इसमें करेंगे Yes, यह श्रिम्ला की temperature से कम है 3 degrees Celsius जो है Which is less than 5 degrees Celsius यह श्रिम्ला की temperature से कम आया है अब next है Is it also less than the temperature of Shrinagar? क्या यह श्रिम्ला की temperature से भी कम है? No श्रिम्ला की temperature है minus 2 degrees और आंसर की आया है हमारा 3 degrees 3 degrees Celsius में हमारा आंसर आया जो हमारा आंसर है वो श्रिम्ला की temperature से ज़्यादा है लेकिन श्रिम्ला की temperature से कम है Question No.2 In a quiz, positive marks are given for correct answer and negative marks are given for incorrect answer If Jack's score in 5 successive rounds is worth 25, minus 5, minus 10, 15 and 10 What was his total at the end? एक quiz होता है जिसमें अगर आप सही का answer करते हो तो positive marks मिलेगा correct answer के लिए and negative marks मिलेंगे incorrect answer के लिए Jack में कुछ 5 round में यह score करा है एक में 25, फिर minus 5, फिर minus 10, फिर 15 and 10 तो हमें बताना है के उसका end में total कितना होगा है So, Jack's score in 5 successive rounds is minus 25, minus 5, minus 10, 15 and 10 और उसका total score कितना होगा हम इन सब को plus कर देंगे यह हो जाएगा 25, plus minus 5, plus minus 10, plus 15, plus 10 यह हो जाएगा 25, bracket opens अब करेंगे अब हम यह minus है, यह plus है, plus minus क्या हो जाएगा? minus, यह minus है, यह plus है, plus minus, minus 10 यह हो जाएगा plus 15, यह plus 10 अब हम इसको simple solve कर देंगे पहले सारे plus वाले हम digits plus कर लेंगे 25, plus 15, plus 10, उसमें से हम 5 and 10 को बाइद में minus कर देंगे इन दोनों का भी हम एक जगा plus कर लेते हैं लेकिन हम साहीं minus का लगाते हैं यह हो जाएगा 25, plus 15, 40, plus 5, plus 10 हो जाएगा 50 and यह हो जाएगा 5, plus 10 हो जाएगा minus का 15 50 minus 15 is equals to 35 यह हो गे इसका अंसर तो यह सारे नंबर मिलने के बाद उसमें लास्ट में जो टोटल स्कोर करा है वो टोटल स्कोर है उसका 35 next question no.3 at Shrinagar temperature was minus 5 degree on Monday and then it dropped by 2 degree Celsius on Tuesday what was the temperature of Shrinagar on Tuesday on Wednesday it rose by 4 degree Celsius what was the temperature on this day इस question में भी क्या बता हैं पहले question का meaning समझते है Monday की दिन Shrinagar का temperature minus 5 degree है next day Tuesday के दिन उहां को जो temperature है वो 2 degree और कम हो गया है drop means 2 degree और नीचे गिर गया है मतलब कम हो गया है हमें बताना है कि Tuesday के दिन फिर वापे कितना temperature हुआ है इतना question करते हैं फिर उसके बाद Wednesday को वही temperature 4 degree और आगे बढ़ गया है 4 degree बढ़ गया है मतलब प्लस हो गया है उसमे what was the temperature on this day तो हमें Tuesday and Wednesday का temperature बताना है पहले हम Tuesday को find करते है Monday का temperature हमारा कितना है minus 5 degree Celsius इसमें Tuesday में 2 degree Celsius और कम हो गया है तो हम क्या करेंगे Tuesday का temperature हमारा क्या होगा minus 5 degree Celsius जब 2 degree कम होगा है तो 2 degree हमारा minus हो जाएगा क्ल understand ॥ क्या तो निदू होगे मैनस Mario パ। सब ने कि बढ़ गया क्यांट तो सब्सक्राफ़ा मैनस सब्सक्राफ था जब बढ़ा है तो हम उसमा प्लस कर एंगे francisco सब्सक्राइब करें से थिए सब्सकुम जाएगा सब्सक्राइब करने प्रसक्राइब चाल्सजयर आएगा Q4. A plane is flying at the height of 5000 meter above the sea level. At a particular point, it is exactly above a submarine floating 1200 meter below the sea level. What is the vertical distance between them? A plane is flying at the height of the sea level. The plane is flying at the height of the sea level. The plane is flying at the height of 1200 meter below the sea level. So, we will know how much distance between plane and sea level is flying at the height of the sea level. सबक्क्राइइब calling имеए 5,000 meters and submarine कितने लिए भूजस लेल से कितना नीचे चल रहीं 700 meters, so, इन दोन के बीच को डिस्टेश één कितना होगा किंगों को państ कर देंगे 5000 meters plus 1200 meters जो क्यों जायेगा 6200 meters. So, plane, submarine के बीच को डिस्तेस है, वह 6200 METR Q5. Mohan deposit Rs. 2,000 in his bank account and withdraw Rs. 1,642 from it the next day. If withdraws of amount is represented by negative integer, then how will you represent the amount deposited? Find the balance of balance in Mohan account after the withdrawal. Mohan ने अपने bank account में Rs. 2,000 रुपीज जमा किये हैं. उसके next day उसने Rs. 1,642 रुपीज निकाल लिया है. अगर जो values उसने निकाल लिया हैं, उसको गरम negative integer से represent करते हैं, तो हम उसके deposit amount कैसे निकालेंगे? ठीक है? उसके deposit amount को हम क्या represent करेंगे? And last, हमें उसमें ये बताना है कि उसने withdrawal करने के बाद, अब उस more के account में कितने पैसे बच्चे हैं? So amount deposit in the bank account is Rs. 2,000 रुपीज उसने जमा किये हैं. क्योंकि जमा किये हैं, तो इसलिए positive रहेगा. Next है, amount withdraw from the bank account. कितनी amount withdraw करें उसने bank account से? 1,642 रुपीज. 1,642 रुपीज. अब क्योंकि ये negative integer को represent करती है, तो ये हो जाएगा minus का. Minus 1,642 रुपीज उसमें withdrawal कर लिए हैं. अब उमें बताना है कि मोहन की account में withdrawal के बाद कितने पैसे बच्चे हैं? कितने पैसे बच्चे हैं? वो रिकालने के लिए हम इनको प्लस कर देंगे. कैसे करेंगे? 2,000 plus minus 1,642 तो ये हो जाएगा 2,000 ये plus है ये minus है, ब्रैकेट ओपन होगी हो जाएगा minus 1,642 जब हम इसमें से इसको minus करेंगी तो आंसर आएगा 358 रुपीज तो विट्रोल की बाद मोहन के एकाउंट में कितने पैसे बच्चे है? 358 रुपीज 6. रिता गॉपाशो बाद ऊविज If the distance toward east is represented by positive integer, then how will you represent the distance to travel toward west? By which integer will you represent her final position from A? क्या दिरकाई इसमें? के रिता, A point से B point की तराफ जाती है, वो east की तराफ जा रही है. के A point से B point तक वो गई है, 20 km. और बाद में वो उसी B point से वापस आई है, 30 km. वो एपस आने में, वो C point तक गई है, 30 km. तो A point से B point की बीच का distance की तरा हो गया है, 20 km. और B to C की तरा हो जाएगा, 30 km. जब वो east की तराफ जा रही है, तो हम उसका जो distance है, वो positive integer में लेंगे. यानि कि आगे जाने का जो distance है, वो positive integer है, तो वापस आने का negative integer होगा, यह हो जाएगा, minus 30 km. अब हमें A से B and B से C का distance बताना है, तो हम कैसे करेंगी, दूरों को plus कर देंगे, 20 km, plus करेंगे, इसमें, minus 30 km. तो यह क्यों हो जाएगा, 20 km, यह plus है, यह minus है, तो minus आएगा 30, तो answer क्या आएगा, minus 10 km, तो answer किसमें आया है, negative, final position from A क्या आईए, negative, इसका answer हो गया है, और A की जो final position है, उसको हम negative integer से represent करेंगे, क्योंकि answer हमारा, minus 10 km आया है, तो अिबाएगा शटेशा, ।ो आएगागगाय को ऑता चाता हम आएगा, उसका single Kitty आएगe, उसकाऊगागर का जल आएगा, जैजारा नाएगाम आपागाया उसका दो तो सांँत्वें,नाएगाल जो आएगागा जएगागा है, उसकाउड़ से नहाणागागा, उसकान ऐ